हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आपको धो के दिखाऊंगी यहाँ पे डबल बेड का कंबल, किंग साइज़ वाला बड़ा वाला कंबल जो होता है, जो बहुत हैवी होता है, उसको धोना हमारे लिए बहुत मुश्किल काम होता है। ये मैंने washing machine में धोया है। कैसे धोया है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी बहुत आसान तरीके से, क्योंकि इसको धुलना बड़ा ही कठिन काम है। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना कंबल दिखा रही थी, जो मैंने एक साइड इसका पूरा ले लिया है और यहाँ पे washing machine में किया है पानी, और यहाँ पे लिया है मैंने इजी। तो आप इजी या भी कोई भी वैसा पाउडर हो जिसमें आप धोते हो वही ले लीजिएगा। तो मैंने दो पाउच यहाँ पे इजी के लिए हैं। और पर ये आप ध्यान रखिएगा कि आपकी मशीन जो है सेमी ऑटोमेटिकली होनी चाहिए। फुल ऑटोमेटिक में मशीन जो है उसमें पूरा कंबल एक साथ डालना पड़ता है ना, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है, washing machine आपकी ख़राब ना हो जाए कहीं। तो यहाँ पे मैंने लिया है विनेगर। तो मैं इसमें आधा, मतलब जो होती है ना गिलास जो होता है छोटा वाला, वो मैंने विनेगर डाल दिया है, जिससे क्या होगा आपकी जो भी कंबल में डस्ट होगी, जो भी गंदगी होगी, वो आसानी से निकल आएगी। तो यहाँ पे हम पहले आधा कंबल धोएंगे इसमें, क्योंकि पूरा नहीं डाल सकते हैं, पूरा लोड नहीं ले पाएगी मशीन, आपकी washing machine ख़राब होने के चांस रहेंगे, तो कोई रिस्क नहीं लेना है। और यहाँ पे देखिए मैंने आधा कंबल जो है वो इसमें भिगो दिया है, डाल दिया है और washing machine को मैंने चला दिया है। तो अब हम जो आधा कंबल है उसको कहाँ सेट करेंगे, क्योंकि नहीं तो ये गिर जाएगा इसमें। जब मशीन मूव करती है, चलती है, घूमती है, तो फिर खींचती है ना कपड़े को, तो ये गिरने का डर है। तो इसको भी हम सेट करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि washing machine आपकी जो है कितने लीटर की है, कितने किलो की जो होती है, कितना है, कितना वेट ले सकती है, उस हिसाब से आप देखें। ऐसा ना हो कि बहुत छोटी मशीन है और आप उसमें धोएं तो washing machine ख़राब हो जाए, तो आप कहें कि आपने कहा था तो हमारी मशीन ख़राब हो गई। तो यहाँ देख लीजिए आप, ये देखिए कितना ईजी तरीके से मशीन हमारी चल रही है। ऐसा नहीं कि ज़्यादा लोड ले रही हो तो दिक्कत आ रही है, ऐसा नहीं है ना। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से चल रही है और इसकी गंदगी भी सारी देखिए कंबल की निकलती जा रही है। अब की बार मेरा कंबल बहुत ज़्यादा गंदा था, क्योंकि घर में काम हुआ था तो धूल मिट्टी तो भाई हो ही जाती है, बहुत ज़्यादा गंदा था। तो यहाँ पे मैं एक तरीका बता रही हूँ आपको कि आप ऐसे भी लटका सकते हैं और नीचे कोई भारी चीज़ रख सकते हैं इसके ऊपर, कंबल के ऊपर आप जैसे लटका के भारी चीज़। और एक तरीका आप जो ड्रायर होता है ना बगल में, आप उसमें भी इस कंबल को फंसा सकते हैं, जैसे कि मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी मैंने कैसे फंसाया हुआ है। और ये देखिए कंबल की गंदगी जो है वो बिल्कुल आप सोच रहे होंगे कितना गंदा रखा है, तो अब की बार सच में गंदा काफ़ी हो गया था। भर सर्दी में हमारे काम चला था मकान का, और मकान का काम चलता है तो आपको पता है धूल मिट्टी तो काफ़ी कितना बचाव करो हो ही जाती है। और पूरे ही घर में काम चला था तो घर में का अब कंबल काफ़ी गंदा हो गया था। तो ये देखिए मैंने अब इसके बाद ना इसको और मतलब पंद्रह मिनट का लगा दिया। आप चाहें तो शोक भी ले सकते हैं। तो देखिए एक तरीका ये भी है कि एक साइड जो आपकी बची है ना वो आप इस तरीके से इसमें फंसा दें तो ये निकलेगा नहीं और आसानी से आपका जो कंबल धुल जाएगा। तो ये देखिए कितनी गंदगी इसमें निकल चुकी है। बहुत ईजी तरीके से, बहुत आसान तरीके से हमारे बहुत पैसे बच जाते हैं इससे, क्योंकि हमें बाहर ड्राई क्लीन कराने जाना होता है तो कम से कम पाँच सौ छः सौ रुपये तो लगेंगे ही लगेंगे। तो ये देखिए अब मेरा एक साइड का धुल चुका है तो मैं क्या करूँगी, जो मैंने इसमें फंसाई थी ना सूखा वाला साइड, वो मैंने निकाल दिया है और जो मेरा धुल चुका है उस वाले को मैं इसमें डाल दूँगी। और ये क्या होता है ना, आप निचोड़ते जाएंगे ना पानी को धीरे धीरे करके तो ये हल्का भी होता जाता है कंबल। तो इसको हम इस वाली साइड में डालते जाएंगे, क्योंकि अब हमें वो वाली साइड धुलनी है तो हम ज़मीन पर नहीं लटकाएंगे क्योंकि ज़मीन पर बहुत भारी हो जाएगा, washing machine पर भी लोड पड़ेगा। इस वजह से आप जो भी आप जो हिस्सा आपका धुल गया है कंबल का, वो वाला हिस्सा आप इसमें डाल दीजिए इस तरीके से, और जो हिस्सा रह गया है उसको आप फिर से उसमें washing machine में धुलने के लिए डाल दीजिएगा। ये देखिए मैंने अब इसको डाल दिया है और यहाँ पे मैंने ना थोड़ा पानी और किया था क्योंकि पानी कम रह गया था कंबल को धुलने में, और थोड़ा सा धोने वाला मैंने इजी भी डाल दिया था। और थोड़ा सा आप डिटर्जेंट पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपको लग रहा है ज़्यादा गंदा है, जो कि मैंने भी डाला है। तो यहाँ देखिए ये वाला हिस्सा आप देख रहे हैं जो धुल चुका है, कितना क्लीन हो गया है, बिल्कुल चमक गया है। जो विनेगर हमने डाला है ना, ये आपकी सारी गंदगी को खींच देगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा पानी और थोड़ा सा इजी और डाला था। तो ये देखिए अब इसको भी मैं धुल लूँगी इसी तरीके से। आधा घंटे का आप लगा लीजिए या फिर आप एक घंटे का भी लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आपका कमल ज़्यादा गंदा है तो आप उतने ही टाइम का लगा दीजिए। तो मैं आधे आधे घंटे का लगाया था मैंने, क्योंकि ये जो ऊनी होते हैं ना, वूलन वाले कंबल वगैरह, ये जल्दी साफ़ हो जाते हैं, इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ये डस्ट पकड़ते भी जल्दी हैं और डस्ट छोड़ते भी जल्दी हैं। तो यहाँ पे मेरा कंबल जो है धुल चुका था। अब मैं क्या करूँगी, वो वाला साइड भी निकाल के इसी में डाल दूँगी इस तरीके से। देखिए वो वाला निकाल के भी मैंने इसी में डाल दिया। washing machine को मैंने बंद कर दिया है, अब मैं नहीं चला रही हूँ इसको, क्योंकि अब हम इसका यूज़ जो है करेंगे अपनी washing machine का, वो एक टब की तरह करेंगे कपड़ा निकालने के लिए, जैसे बकेट का और टब का यूज़ करते हैं ना उस तरीके से। तो मैंने अभी फ़िलहाल तो पहले पूरा इसी में डुबो दिया है और मैंने पानी इसका जो है निकाल दिया है। ये देखिए मैं इस तरीके से दिखा रही थी आपको, मैंने पानी इसका निकाल दिया है। तो अब मैं इसको इसी में निकालूंगी क्योंकि अब उठने का तो है ही नहीं, इतना भारी हो, हो गया है ये, पानी में जाते ही बहुत भारी हो जाता है ना, तो उठने का तो कोई सवाल ही नहीं है। अब इसी में इसको निकालेंगे और किस तरीके से निकालेंगे वो मैं आपको दिखाती जाऊंगी अभी। तो मैं आपको यहाँ गंदगी दिखा रही थी कि देखिए पानी ना एकदम काला हो गया है, बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। तो इसको आप आसानी से घर पे धो सकते हैं बिना किसी झंझट के, बिना मतलब कमर दर्द रहता है ना, मेरी तो बहुत रहता है तो मैं नहीं धो पाती हूँ। मैं बहुत डर रही थी कि मैं कैसे धोऊंगी, लेकिन बहुत ईजी तरीके से धुल जाता है इस तरीके से आप धोइएगा। तो अब मैंने क्या किया, वो पानी निकाल दिया था सर्फ वाला और ये पानी इसमें कर दिया है। तो ये देखिए अब आप क्या करें, इसी में इसी तरीके से ऐसे बस हाथों से ही आपको दो तीन बार पानी से निकालना है। जितना भी आपकी जब तक सर्फ या जो आपकी डिटर्जेंट है वो ना निकले तब तक आप निकालिए। वैसे आपकी दो तीन बार में निकल जाएगा, इसमें ज़्यादा जमा नहीं होता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं इसमें डिप कर करके बार बार और अच्छे से खंगाल लूँगी। इस तरीके से आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी, उठाना भी नहीं पड़ेगा और आप ज़्यादा वज़न भी ना, मतलब ऐसा भी नहीं कि आपको खींच खींच के उठाएं जो ज़्यादा दर्द परेशानी हो आपको, क्योंकि हमने जो आपको तरीका बताया है ये परेशानी से ही छुटकारे के लिए बताया है। बहुत प्रॉब्लम हो जाती है भाई कंबल धोने में, ये काफ़ी भारी हो जाते हैं। किंग साइज़ का जो बड़ा वाला कंबल होता है डबल बेड वाला, वो तो धोना बहुत मुश्किल काम है। तो यहाँ पे मैंने इसका पानी फिर से निकाल दिया है। ये पहली बार मैंने डाला है, मैंने तीन बार डाला था पानी इसमें, तीन बार में ही कंबल मेरा बिल्कुल साफ़ हो गया था। अब यहाँ पे मैंने दूसरी बार यहाँ पानी डाला, आप देख सकते हैं दूसरी बार में भी इतना गंदा पानी नहीं है, साफ़ होने लगा है पानी और कंबल मेरा एकदम से क्लीन हो गया है, बिल्कुल चमक गया है, जैसे कि नया आया हो उसी टाइप का हो गया है बिल्कुल। तो यहाँ देखिए मैं इस तरीके से हाथों से ही बस इसको ऊपर नीचे करके और फिर से करूँगी। तो यहाँ पे मैंने ये तीसरी बार किया है। अब तीसरी बार इसका पानी आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ है, गंदा बिल्कुल भी नहीं है। तो आपका कंबल जो है यहाँ पे धुल चुका है बिल्कुल। अब आप क्या करें, इसको निकालें कैसे, ये देखिए। तो वो दूसरी साइड है ना, उस साइड ही थोड़ा थोड़ा करके आप निचोड़ निचोड़ के निकालते हैं। मेरे हाथ में एक फ़ोन लगा है, इस वजह से मैं नहीं कर पा रही हूँ। जैसे जैसे इसका पानी निचोड़ता जाता है तो ये हल्का होता जाता है, इतना भारी नहीं रहेगा। तो यहाँ पे मैंने इसी तरीके से कंबल को अपने को निकाल दिया है। तो यहाँ पे कंबल हमारा धुल चुका है, इसको मैंने निकाल के रख लिया है कुर्सी पर, जिससे कि इसका सारा पानी निचुड़ जाए, पूरा पानी निकल जाएगा। इसी तरीके से आप रख दें या किसी एंगल वगैरह पे टांग दें और फिर धूप में इसको सुखा लें। देख सकते हैं आप कंबल मेरा बिल्कुल चमक गया है, साफ़ हो गया है। मेरे कम से कम पाँच सौ छः सौ रुपये भी बच गए हैं। तो चलिए, कैसा लगा है वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी को ज़रूर दबा लीजिएगा नोटिफिकेशन के लिए। Bye bye, take care, Radhe Radhe.